25 अपरेल रात कॉंग्रेस ने हर्याना उम्मिद्वारों की लिस्ट जारी की जो लिस्ट एकदम चोका देने वाली रही जिसमें किरन चोधरी की बेटी शुरूती चोधरी और बीजेपी छोड कॉंग्रेस में शामिल हुए विजेंदर सिंग को टिकट नहीं दिया गया जिसक कॉंग्रेस ने इस सीट से रावदान सिंग को उमीदवार बनाया है जिसके बाद से किरन चोधरी नराज बताई जा रही है वहीं टिकट वीतरन के बाद पार्ट के के नेता आहत हैं जिन्होंने अपने एक्स पर पोस्ट करकर अपना अपना दर्द बया किया है जिसमें पर प्रियारा में भीवानी महेंदरगर लोकसबा स्रीट से किरन चोधरी बेटी शुरूती के लिए कॉंग्रेस की टिकट मांग रही थी मही कॉंग्रेस हाई कमान ने हुड़ा के करीबी रापदान सिंग को मीदबर बना दिया है इसके बाद समर्थकों की मीटिंग में किरन चोधरी ने कहा कि पार्टी का फैसला सिर माथे पर है पहले आप इस वीडियो में देखिए किरन चोधरी ने क्या कहा आपतल बना शब्वार है तरह हम तो परईवार की तरह है यह हाँ पर रहते हैं और जो पार्टी का फैसला है और हमारा काम यह मैंने आपको भी बताते हो दिया और यह से जादा और क्या बड़ी बात ह congressional में दular तो कहां तक आप लोग वो तो अब आए हैं वो तो उन से पूछेगा आप और उसी भावुकता से उसी कनेक्शन के साथ और मैंने हाँ पे काम हमेशा किया है तरिवार के रूप में मुझे हाँ पे प्रेम लिया है जो भी मेरी कपासिटी ने है जो भी मेरी हैसा मैं लोग के लिया है द्रसल कांग्रेस ने हर्याडा में भीवानी महिंदरगर्ड लोगसबाशीर से राव दानसिंग को परतियाशी बनाया है जिसके बाद किरन चोधरी ने समर्थोगों की मिटिंग ली इस मौके पर किरन चोधरी ने कहा कि ये पार्टी का फैसला जो भी होगा वो सरमाथे पर है वे अपनी पार्टी का जंडा बुलंद करेंगी साथ ही शुरूती ने कहा कि मैं सरवे में उपर थी लेकिन पार्टी में बहुत सी बाते होती हैं जो निर्ने लिया गया है उसके इसाब से हम काम भी करेंगे वहीं रावदान सिंग की मदद के सवाल पर शुरीती ने कहा कि हम मदद भी करेंगे और चाहते हैं कि यहां से सीट निकले यह हलके की लड़ाई का सवाल है पिता और दालर ने भी ऐसे मोड देके हैं राजनिती से उनको भी रोका गया ऐसे मोड पर शंगर्ष करना होता है कारे करता निराश ना हो